नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम करेंगे class 5 chapter number 11 sunita in space. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Straight from the heart. What do you think the earth looks like? आप क्या सोचते हैं कि हमारी धरती कैसी दिखती है? Make a drawing of the earth in your notebook. Earth की जो है पिक्चर वो अपनी नोटबुक के अंदर बनाइए। On your drawing show where you are. और उस ड्राइंग के अंदर आप शो कीजिए कि आप कहाँ पे हैं, कौन सी कंट्री में हैं। Take a look at your friends drawing too. अपने जो फ्रेंड्स हैं उनकी ड्राइंग्स को भी अच्छे से देखिए। What is our earth really like? हमारी जो धरती है वो असल में कैसी दिखती है? Uzaira and Shahmir are playing with the globe. Uzaira और शाहमीर जो हैं वो ग्लोब के साथ खेल रहे हैं। While they play they are talking to each other. जब वो खेल रहे हैं तो वो एक दूसरे से बातें भी कर रहे हैं। Uzaira, do you know that Sunita Williams is visiting our school tomorrow? Uzaira कहती है, क्या तुम्हें पता है कि हमारे स्कूल में कल सुनीता विलियम्स आ रही है? I have heard that she was spend more than 6 months in space. मैंने सुना है कि उन्होंने 6 महीने से ज़्यादा समय स्पेस में गुजारा था। शामिर कहता है, looking at the globe, globe को देखते हुए, हम्म, look here is America, Africa, hey where is space? हाँ देखो यहाँ अमेरिका है, यहाँ अफ्रीका है, लेकिन स्पेस कहाँ है? तो जायरा कहती है, the sky, star, sun and moon, they are all in space. जो हमारा आसमान है, सितारे हैं, सूरज है, चांद है, वो सभी स्पेस के अंदर हैं। तो शामिर कहता है, यस आई नो, हाँ मुझे पता है। Sunita Williams went in a spaceship. I saw on TV that she could see the earth from there. हाँ मुझे पता है कि सुनीता विलियम्स जो है वो स्पेसशिप में गई थी। मैंने टीवी पर देखा था कि उसे वहाँ से हमारी अर्थ भी दिखाई दे रही थी। Uzaira, yes from there the earth look like this globe. हाँ वहाँ से हमारी जो धरती है वो बिल्कुल ऐसे ग्लोब जैसी दिखती है। फिर शाहमीर कहता है, if our earth looks like this globe then where are we? अगर हमारी अर्थ ऐसे ग्लोब जैसी दिखती है तो हम कहाँ पर हैं? Uzaira takes a pen and places in to the globe. Uzaira ने एक पेन उठाया और ग्लोब पर एक जगह पर टिकाया। Uzaira, here we are, this is India. देखो यहाँ हम हैं, ये इंडिया है। Shahmir, if we were here like this we would all fall off. I think we must be inside the globe. Shahmir कहता है, अगर ऐसा होता तो हम तो कब के गिर जाते। मैं सोचता हूँ कि हम इस ग्लोब के अंदर हैं।
Uzaira, if we are inside then where is the sky, the sun, the moon and the stars? Uzaira कहती है अगर हम इसके अंदर हैं तो फिर आसमान कहाँ है, सूरज कहाँ है, चाँद कहाँ है, सितारे कहाँ हैं? We must be on the globe. हम ज़रूर ग्लोब के ऊपर ही हैं। And all the seas and oceans must also be in on the globe. और जो सारे समुद्र और महासागर हैं वो भी ग्लोब पर ही हैं। Shahmir pointing towards the lower part of the globe. Shahmir जो है ग्लोब के नीचे वाले पार्ट की तरफ पॉइंट करते हुए कहता है, you mean to say that no one stays here? क्या तुम, इसका मतलब है कि तुम कहना चाहती हो कि यहाँ पर कोई नहीं रहता? फिर उज़ायरा कहती है, people live here too, Brazil and Argentina are here. Uzaira कहती है कि हाँ, यहाँ पर भी लोग रहते हैं, ब्राज़ील और अर्जेंटीना यहीं पर हैं। उसके बाद शामिर कहता है, are the people there standing upside down? क्या यहाँ के लोग जो है वो उल्टे रहते हैं? Why don't these people fall off? यहाँ के लोग क्यों नहीं गिरते हैं? Uzaira, yes, it looks strange, isn't it? And this blue part must be the sea. Why doesn't the sea water fall off? Uzaira कहती है कि हाँ, ये थोड़ा अजीब तो है, नहीं है क्या? ये जो ब्लू पार्ट है ये ज़रूर समुद्र होगा, लेकिन ये समुद्र का पानी क्यों नहीं गिरता? What do you think? If the earth is round like a globe, how is it that we do not fall off? अगर अर्थ राउंड है ग्लोब के जैसी तो हम क्यों नहीं गिरते हैं? Do the people in Argentina stand up upside down? क्या अर्जेंटीना के लोग जो हैं वो उल्टे खड़े होते हैं? देखिए होता क्या है, हमारी अर्थ जो है वो ग्लोब की तरह राउंड है, लेकिन हम फिर भी क्यों नहीं गिरते? क्योंकि हमारी अर्थ पे एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है जो हमें नीचे की तरफ खींचे रखता है, इसलिए हम गिरते नहीं हैं। और दूसरा क्वेश्चन है कि अर्जेंटीना के लोग क्या उल्टे खड़े होते हैं? तो ऐसा नहीं होता है, अर्जेंटीना के लोग भी हमारे जैसे सीधे ही रहते हैं। टॉकिंग विद सुनीता, अब सुनीता से जो बातचीत हो रही है वो यहाँ पर बताई गई है। When Sunita Williams came to India, thousands of children like Uzaira and Shahmir got a chance to meet her. जब सुनीता विलियम्स इंडिया आई थी तो बहुत सारे बच्चों को, हज़ारों बच्चों को लाइक उज़ायरा एंड शाहमीर, उनको एक चांस दिया गया था उनसे मिलने का। Sunita says that her friend Kalpana Chawla wanted to come to India and meet children. उन्होंने बताया कि उनकी फ्रेंड जो है कल्पना चावला, वो इंडिया आना चाहती थी और बच्चों से मिलना चाहती थी। She came to India to fulfil Kalpana's dream. वो कल्पना के ड्रीम को, उसके सपने को पूरा करने के लिए आई थी।
Sunita's experiences of living in space. We could not sit at one place. We kept floating in the spaceship from one end to another. हम जो है वो कहीं पर भी बैठ नहीं सकते, हम पूरा टाइम जो है स्पेसशिप के अंदर एक जगह से दूसरी जगह तक तैरते रहते हैं। Water too doesn't stay at one place, जबकि पानी जो है वो भी एक जगह पर नहीं टिक सकता। It floats around as blobs, वो ब्लॉब्स बन के इधर उधर तैरते रहते हैं। To wash your face और hands we had to catch this blobs and wet paper with them. हमें जब अपना फेस वॉश करना होता है या हैंड्स को वॉश करना होता है तो हम इन ब्लॉब्स को ही पकड़ लेते हैं और पेपर को गीला कर लेते हैं। We ate very differently there. हम वहाँ बहुत अलग तरीके से खाते हैं। The real fun was when all of us would float into the dining area of the spaceship and catch the floating food packets. और ये बहुत ही मज़ेदार होता है जब हम डाइनिंग एरिया में स्पेसशिप के अंदर होते हैं तो हम सब तैर रहे होते हैं और अपना जो खाना है वो भी हमारा तैर रहा होता है और उनको कैच कर करके खाते हैं। In space there was no need to use a comb. My hair kept standing all the time. जो स्पेस होता है उसके अंदर हमें कॉम करने की यानी कि कंघी करने की बालों में बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। हमारे जो बाल हैं वो हमेशा खड़े रहते हैं। देखो पिक्चर में भी आपको दिख रहा होगा इसके बाल खड़े हैं। Not being able to walk, we had to get used to floating around. हमें कुछ भी चलने की ज़रूरत हम बिल्कुल भी नहीं होती, हम चल ही नहीं सकते वहाँ पर क्योंकि हम हमेशा तैरते रहते हैं। We had to learn to do simple things differently. हमें जो आसान आसान चीज़ें होती हैं उनको भी अलग अलग तरीके से करना सीखना पड़ता है। To stay at one place we had to start ourselves there. हमें कहीं पर रुकने के लिए अपने आप को कहीं से पकड़ना पड़ता है। Papers also had to be stuck on the wall of the spaceship. जो हमारे पेपर्स होते हैं वो भी स्पेसशिप की दीवार के अंदर हम स्टक करके रखते हैं, अदरवाइज वो भी तैरने लग जाते हैं। It was a lot of fun living here, living in space, but it was also very difficult. ये जो स्पेसशिप के अंदर रहना इसमें बहुत मज़ा भी आता है लेकिन ये बहुत मुश्किल भी है। Look at the photographs and write. Can you think why Sunita's hair was standing? क्या आप सोच सकते हैं कि सुनीता के बाल क्यों खड़े हुए हैं? बताइए क्यों खड़े हुए हैं? देखिए पिक्चर के अंदर इसके बाल क्यों खड़े हुए हैं? क्योंकि हमारे यहाँ तो ग्रेविटी होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स होती है, तुम्हारे बाल नीचे की तरफ रहते हैं, लेकिन स्पेस के अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होती है, इसलिए सब चीज़ें ऊपर की तरफ चली जाती हैं। Look at Sunita's photograph and the dates written on each of them. Write what all is happening and when. ये देखिए कुछ पिक्चर्स। टेक ऑफ किया था 9 दिसंबर 2006 को। ये देखिए उड़ते हुए इनकी, ये तैर रहे हैं, इनके पैर ज़मीन पर नहीं टिके हुए हैं। ये है 11 दिसंबर 2006।
ये देखिए तैरते हुए खाना खा रहे हैं ये लोग। ये पिक्चर है 11 दिसंबर 2006 की। नेक्स्ट में देखिए, look my hair is standing no problem while working. देखिए इसके बाल बिल्कुल उड़े हुए हैं और ये पिक्चर है थर्टीन ऑफ दिसंबर की। सुनीता आउटसाइड द स्पेसशिप, ये सुनीता विलियम्स हैं जो स्पेसशिप के बाहर हैं, बिल्कुल स्पेस के अंदर। और ये पिक्चर है सिक्सटीन ऑफ दिसंबर 2006 की। Classroom becomes a spaceship. Close your eyes, imagine that your class is a spaceship. अपनी आंखें बंद कीजिए और सोचिए कि हमारी जो क्लास है वो स्पेसशिप है। Zoom, in 10 minutes you have entered in space. 10 मिनट के अंदर आप जो है स्पेस के अंदर एंटर कर गए हैं। Your spaceship is now going around the earth. अब जो हमारा स्पेसशिप है वो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। Now say, are you able to sit at one place? क्या आप एक जगह पर बैठने के काबिल हैं? What about your hair? आपके बालों को क्या हुआ? Oh look, where are your bags and books going? तुम्हारा बैग और बुक्स कहाँ जा रहे हैं? देखो जल्दी। And what is your teacher doing? Teacher क्या कर रही है? उसका चौक कहाँ पर है? How did you eat your food during the break? Break में आप अपना खाना कैसे खाओगे? How did you drink water? पानी कैसे पियोगे? जो आपने बॉल फेंकी है उसके साथ क्या हुआ? एक्ट आउट और ड्रॉ द सीन. या तो वो सीन की एक्टिंग कीजिए या उसको ड्रॉ कीजिए। Isn't it amazing? On the earth when we throw something up it comes down. जब भी हम ज़मीन अर्थ पर होते हैं तो हम कुछ फेंकते हैं तो वो नीचे की तरफ आता है। When we throw a ball up in air it falls back. जब भी हम हवा में कोई बॉल फेंकते हैं तो वो नीचे आ जाती है। We are all we are able to catch it. हम उसे पकड़ने के लिए मतलब पकड़ सकते हैं। On the earth we don't keep floating around. हम जब ज़मीन पर होते हैं, अर्थ पर होते हैं, तब हम उड़ते नहीं हैं, तैरते भी नहीं हैं। When we fill a glass और bucket with water stays there. जब हम कोई ग्लास भरते हैं या फिर बकेट भरते हैं पानी की तो वो वहीं पर रहता है। It doesn't float around in blobs as Sunita Williams says. वो बिल्कुल भी नहीं तैरता जैसे कि सुनीता विलियम्स बताती हैं। It is something special about the earth that makes this happen. हमारे अर्थ पर ऐसा कुछ स्पेशल है जिसकी वजह से ऐसा होता है। The earth pulls everything towards itself. जो हमारी अर्थ है वो हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है। Sunita Williams went thirty three sixty kilometres away from earth in the spaceship. Sunita Williams जो है हमारी अर्थ से थ्री सिक्सटी, तीन सौ साठ किलोमीटर जो है वो स्पेसशिप में गई थी। Think how far this would be. सोचो वो कितनी दूर थी। Find out which town और city is located about three sixty kilometres away from where you live. पता कीजिए कि आपके घर से थ्री सिक्सटी हंड्रेड किलोमीटर पे कौन सी जगह पड़ती है।
This is how far Sunita Williams went away from the earth. इतनी ही दूर सुनीता विलियम्स जो है वो हमारी अर्थ से गई थी। Can you now say why Sunita's hair kept standing? क्या आप अब बता सकते हैं कि सुनीता के हेयर जो है वो क्यों खड़े थे? Think why water flow flows downwards on any slope. On mountains too water flows downwards not upwards. ये सोचिए कि जो पानी है वो हमेशा नीचे की तरफ ही क्यों आता है जब कोई ढलान होती है, या फिर जो पहाड़ होते हैं उन पे से भी पानी जो है नीचे की तरफ क्यों आता है, ऊपर की तरफ क्यों नहीं जाता। Magic number 1, a tiny paper raises a coin. Take a 5 rupee coin and a small piece of paper. एक छोटा सा पेपर का टुकड़ा लीजिए और 5 रुपए का सिक्का लीजिए। The paper should be about 1/4 of the size of the coin. जो पेपर है वो कॉइन के 1/4 साइज का होना चाहिए। Hold the coin in one hand and the paper in the other. जो कॉइन है उसको एक हाथ में पकड़िए और पेपर को दूसरे हाथ में पकड़िए। Drop them at the same time. दोनों को एक साथ गिराइए। What happened? क्या होगा? Now place the tiny paper on the coin and drop them. अब जो है वो पेपर है उसको कॉइन के ऊपर रखिए और फिर फेंकिए। What happens this time? इस बार क्या हुआ? सरप्राइज्ड। देखिए आप इसको, ये आपके लिए एक्टिविटी है होमवर्क के लिए, आप इस एक्टिविटी को करके देखिए। Magic number 2, a mouse lifts an elephant. एक चूहे ने हाथी को उठा लिया। To play this you will need a small stone, a bigger stone. इसके लिए आपको एक छोटा पत्थर चाहिए, एक बड़ा पत्थर चाहिए। A thick roll of paper, thick roll of paper चाहिए। Mouse and elephant made of paper. एक चूहा और एक एलिफेंट पेपर का बना हुआ चाहिए। Take a string about 2 feet long. एक धागा लीजिए जो कि 2 फीट लंबा हो। At one end of the string tie the small stone stick और tie the mouse to the stone. जो धागा है उसके एक छोर पर आपको छोटा पत्थर बांध देता देना है और उसके ऊपर जो माउस था उसको बांध देना है या फिर चिपका देना है। Put the string into the roll of paper. अब उस धागे को रोल के पेपर के अंदर से निकालिए। At the other end the string tie the bigger stone and the stick, stick the elephant. और जो बड़ा पत्थर है उसके ऊपर एक एलिफेंट चिपका दीजिए और बड़े पत्थर को दूसरी साइड पर बांध दीजिए, जैसे कि पिक्चर में दिखाई दे रहा है। Hold the roll of paper and move your hand to rotate the small stone. और फिर उसको बड़े पत्थर को नीचे रखना है और छोटे पत्थर को हाथ से घुमाना है। Who is pulling whom? You will be surprise the mouse lift the elephant. How did this magic happen? ये जो है, ये जो छोटा पत्थर है वो बड़े पत्थर को भी उठा लेगा, यानी कि जो माउस है वो एलिफेंट को उठा लेगा। Where are the lines? Really? Sunita describe her view of the earth from the spaceship. Sunita जो है, जो उसने स्पेसशिप से देखा अर्थ के बारे में, उसको डिस्क्राइब करती है। The earth look so beautiful and amazing.
जो अर्थ है वो बहुत ही सुंदर और अमेजिंग लग रही थी। We could watch it for hours from the window of the spaceship. हम उसे घंटों देख सकते थे अपनी स्पेसशिप की विंडो से। We could clearly see the curved shape of the earth. हम आसानी से देख सकते थे कि हमारी जो अर्थ की कर्व्ड शेप है उसको। Look at this photograph of the earth taken from a spaceship. ये देखिए स्पेसशिप से ली हुई ये अर्थ की पिक्चर है। From such photographs today we know what the earth looks like. इन फोटोग्राफ्स की हेल्प से आज हम जानते हैं कि जो अर्थ है वो कैसी दिखती है। But thousands of years ago people could only imagine what the earth looked like. Scientist tried hard to find out how big is the earth, how does it go around. जो बहुत, लेकिन अभी तो हम देख सकते हैं इन पिक्चर्स की हेल्प से कि अर्थ कैसी दिखती है, लेकिन हज़ारों सालों पहले जो लोग थे वो केवल इमेजिन कर सकते थे कि अर्थ कैसी दिखती है। साइंटिस्ट्स ने इस चीज़ का पता लगाने के लिए बहुत मेहनत की है कि अर्थ कितनी बड़ी है और वो कैसी है। Look at this photograph and tell, can you see India? आपको यहाँ पर इंडिया दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है, ये देखो बिल्कुल सेंटर में ये इंडिया है। Can you recognise any other place? क्या आप इसके आसपास कुछ और भी देख सकते हैं? तो मुझे इंडिया के नीचे श्रीलंका भी दिखाई दे रहा है। वेयर इज द सी? जो ब्लू पार्ट है वो सी हो गया। Do you find anything similar between the globe and this picture of earth? In what ways are they different? आपको एक ग्लोब देखना है और इस अर्थ की पिक्चर को देखना है, फिर इन दोनों के अंदर देखना है कि क्या क्या सिमिलैरिटीज हैं। Do you think Sunita could make out Pakistan, Nepal and Burma separately when she saw the earth from space? क्या आप ऐसा सोच सकते हैं कि सुनीता जो है ऊपर से पता लगा सकती कहाँ पाकिस्तान है, कहाँ नेपाल है, कहाँ बर्मा है, अलग अलग से, जब वो उसको स्पेस से देख रही थी? Look at a globe in your school and tell. Globe को देखिए अपने स्कूल के अंदर और बताइए कि आप उसमें इंडिया ढूंढ सकते हैं। आपको उसमें सी यानी कि समुद्र कहाँ दिखाई दे रहा है, कौन कौन सी कंट्रीज आप उसके अंदर देख पा रहे हैं। क्या आप उन कंट्रीज़ को भी देख पा रहे हैं जिसके साथ इंडिया मैच खेलती है, जैसे कि England, Australia, Pakistan, Bangladesh, South Africa. और उस ग्लोब पर आप और क्या-क्या देख सकते हैं। Uzaira and Shamir are looking at different countries on the globe. Uzaira और शामिर जो हैं वो अलग-अलग कंट्रीज को ग्लोब पर ढूंढ रहे थे। उजायरा कहती है, see there are lines between the different countries on this globe, are such lines also there on the earth? ये देखिए अलग-अलग कंट्रीज के बीच में लाइंस बनी हुई है ग्लोब पर, क्या ये लाइन सच में है अर्थ पर? Shamir, there must be, they are there on the map of India in this book. See there are lines between the different states too. हाँ, होनी तो चाहिए, बहुत सारे मैप्स भी जो इंडिया के मैप्स हैं इस बुक के अंदर, उसमें भी ऐसी ही लाइंस बनी हुई हैं अलग-अलग स्टेट्स के अंदर।
Uzaira, if we go to from Delhi to Rajasthan, would we find such lines made on the ground? अगर हम दिल्ली से राजस्थान जाएंगे तो क्या ज़मीन पर हमें ऐसी ही लाइंस बनी हुई मिलेंगी? Look at the map of your country and tell. अपनी कंट्री का मैप देखिए और बताइए कि आप कौन से स्टेट में रहते हैं और उसे उस मैप पर लिख दीजिए। उसके बाद आप अपने स्टेट को बताइए कि आप कौन से स्टेट में रहते हैं। क्या आप कभी किसी और भी स्टेट में रहे हैं? शाहमीर सोचता है कि जो ग्र-, जम-, अ, जो स्टेट्स के ग्राउंड्स के बीच में जो है वो लाइंस बनी हुई हैं। व्हाट डू यू थिंक? आप क्या ऐसा सोचते हैं? तो असलियत में जो रियल लाइफ के अंदर वो लाइंस बनी हुई नहीं होती हैं, वो सिर्फ हमें ये बताने के लिए होती हैं कि यहाँ से यहाँ तक ये कन-, इस स्टेट का एरिया है, जो कि हमें मैप के अंदर दिखाया जाता है। When Sunita saw the earth from space, she found the earth very beautiful. जब सुनीता ने अर्थ को स्पेस से देखा था तो उसे बहुत सुंदर लगी थी। Many thoughts came to her mind. उसके दिमाग में बहुत सारी थॉट्स आई। As she describes it, from so far away, one can only make out the land and the sea. जैसा कि वो बताती है कि इतनी दूर से देखने पर हम सिर्फ ये बता सकते हैं कि कहाँ पर ज़मीन है और कहाँ पर समुद्र है। One can not see the different countries. कोई भी अलग-अलग कंट्रीज़ को नहीं देख सकता। Division into countries has been done by us. जो कंट्रीज़ का डिवीजन है, विभाजन है, वो उसे हमने किया है। All the lines on the maps are made by us. They are in our minds. जो लाइंस बनी हुई हैं मैप के अंदर वो भी हमने बनाई हैं। ये सारी चीज़ें हमारे माइंड के अंदर हैं। I wish we all think about this. मैं ये चाहती हूँ कि काश हम इसके बारे में सोच पाएँ। Where are the lines? Really? क्या वो लाइंस हैं सच में? Look at the sky. Shahmir कहता है, closes one eye and moves the coin back and forth while looking at the moon. Shahmir कहता है उसने आंखें वन, एक आंख बंद की अपनी और जो कॉइन है उसको आगे पीछे की तरफ हिलाया जबकि वो चांद को देख रहा था। Look, I can hide the moon behind this coin. और देखो मैं इस, अ, कॉइन के पीछे जो है चांद को पूरा छुपा दे रहा हूँ। तो उसने एक आंख बंद की और दूसरा कॉइन जो है वो अपनी दूसरी आंख के सामने बिल्कुल चांद के सामने रख दिया, तो उसे चांद नहीं दिखाई दे रहा था। Uzaira, wow, imagine hiding such, such a big moon behind such a small coin. Wow, ये तो कितना अच्छा है कि छोटे से कॉइन के पीछे इतने बड़े चांद को छुपा लिया। Why don't you try to do the same with the coin? आप भी ऐसा क्यों नहीं ट्राई करते हो? How many centimetres away from the eye did you keep the coin to hide the moon? आपने जो कॉइन है उसको अपनी आंख से कितने सेंटीमीटर दूर रखा उस मून को छुपाने के लिए? Think, do you think the moon is flat like the coin और राउंड लाइक अ बॉल? आप क्या सोचते हैं कि मून जो है वो कॉइन के जैसा फ्लैट है या फिर बॉल के जैसा राउंड है? Have you ever looked carefully at the sky at night? क्या आपने कभी रात को ध्यान से देखा है? Don't the twinkling stars look magical? क्या वो जो, अ, चमचमाते हुए सितारे हैं वो बिल्कुल जादुई जैसे नहीं लगते?
And sometimes the moon is silvery and bright while sometimes it is nowhere to be seen in the black sky. और कई बार जो मून होता है वो बिल्कुल सिल्वर कलर का और ब्राइट होता है, जबकि कुछ बार, कुछ, अ, कई बार वो जो है कैसा होता है, ब्लैक स्काई के अंदर छुप जाता है। Look at the moon tonight and draw what it looks like. आज रात को मून को देखिए और लिखिए वो कैसा दिखता है। Look and draw again after 1 week and then after 15 days. तो उसको दोबारा से देखना है एक हफ्ते के बाद और उसके बाद 15 दिन के बाद, और कैसा दिखता है वो टेबल आपको यहाँ पर फिल करना है, क्योंकि मून जो है वो बड़ा होने के बाद फिर 15 दिन के लिए घटता है और फिर बिल्कुल छोटा हो जाता है, उसके बाद फिर वो 15 दिन के लिए फिर से बढ़ने लगता है और 15 दिन के बाद बिल्कुल फिर से पूरा हो जाता है। Find out when is the next full moon. पता लगाइए कि नेक्स्ट फुल मून कब होगा, जब पूरा चाँद दिखेगा। At what time will the moon rise on this day. उस टाइम, उस समय पर जो मून है वो किस टाइम उगता है। What does the moon look like on the day. उस दिन मून जो है कैसा दिखता है उसे ड्रॉ कीजिए। What are the festivals related to the moon. Moon से रिलेटेड कौन सा फेस्टिवल्स होते हैं? तो सबसे फेमस हमारे यहाँ कौन सा होता है? एक तो ईद होता है और एक करवा चौथ होता है। At night look at the sky carefully for 5 minutes. रात में 5 मिनट के लिए स्काई को बड़े ध्यान से देखिए। What could you see? आप क्या देख पाते हैं? Did you see anything moving in the sky? क्या आपको कुछ स्काई के अंदर चलता हुआ दिखाई दे रहा है? What do you think it could be? वो क्या हो सकता है? अ स्टार और अ शूटिंग स्टार और अ सैटेलाइट। वो कुछ भी हो सकता है, स्टार भी हो सकता है, शूटिंग स्टार टूटता हुआ सितारा भी हो सकता है और कोई सैटेलाइट भी हो सकता है। सैटेलाइट क्या होता है? सैटेलाइट जो टीवी, टेलीफोन और वेदर रिपोर्ट्स के बारे में हमें जो सूचना देते हैं, that are satellites. Find out more about this. इसके बारे में कुछ और भी पता कीजिए। अभी एक टेबल दी गई है, इसके अंदर मून कितने बजे आ रहा है, कितने बजे जा रहा है, वो सब इसके अंदर लिखा हुआ है। तो ये आपके लिए होमवर्क है, आप इसको टेबल को सॉल्व कीजिए। इसके बाद the poet is also raising such questions in the poem. अब इसके बाद ये छोटी सी पोयम है। Stars are twinkling in the sky, why do they twinkle, tell me why, how many can you see. जो स्टार्स होते हैं वो चमचमाते हैं, ट्विंकल करते हैं, तो वो क्यों करते हैं ट्विंकल, ये हमें यहाँ पर फाइंड करना है। Some seem near, some seem far, is there a name for every star, how many can you see. कुछ जो सितारे होते हैं वो पास में होते हैं, कुछ होते हैं जो वो दूर होते हैं। हर सितारे का जो है क्या अलग-अलग नाम होता है। They shine so bright in dark of night, why do they hide in the morning light. जो रात का होता है वो रात में तो चमकते हैं, लेकिन सुबह जो है वो गायब हो जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? Some shining stars we know so well, but every star has a tale to tell. कुछ जो सितारे होते हैं उन्हें हम अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन कुछ सितारे ऐसे भी हैं जो कि अच्छी कहानियाँ बताते हैं।
An interesting photograph. An interesting photograph. A spaceship went to the moon. एक स्पेसशिप जो है वो मून पर गया। This photograph of the earth was clicked from the surface of the moon. और ये जो फोटोग्राफ है अर्थ की, ये मून की सरफेस से ली गई है। See how the earth is looking. देखो अर्थ कैसी दिख रही है। Can you see the surface of the moon? क्या आप मून के सरफेस को देख पा रहे हैं? Do you have some questions after looking at this picture? क्या आपके मन में कोई क्वेश्चन आ रहे हैं? उन क्वेश्चंस को लिखिए और उनके बारे में क्लास में डिस्कस कीजिए। ये देखिए मून की सरफेस भी आपको दिखाई दे रही होगी, कैसी उबड़ खाबड़ सी है, और अर्थ को देखिए मून से कैसी दिखाई दे रही है। Do your best and things will work out. When Sunita was 5 years old, she saw pictures of Neil Armstrong landing on the moon. जब सुनीता 5 साल की थी तो उसने पिक्चर्स देखी थी नील आर्मस्ट्रॉन्ग की, जो कि मून पर सबसे पहले पहुंचे थे। In 1969, Neil Armstrong was the first man to walk on the moon. 1969 के अंदर नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे वो मून पर चलने वाले पहले आदमी बने थे। Like any other child, Sunita was also fascinated. सभी बच्चों की तरह सुनीता भी जो इस चीज़ से बहुत आकर्षित हो गई थी। Sunita says that when she was a young girl, she really loved sports and swimming. जब सुनीता छोटी थी तो वो जो है स्पोर्ट्स खेलना और उसे स्विमिंग करना बहुत पसंद था। She was never too interested in studies. उसका पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता था। After high school Sunita wanted to become a diver. High school के बाद सुनीता जो है वो एक डाइवर बनाना, बनना चाहती थी, but she could not get into that course. लेकिन वो उस कोर्स में अंदर, अ, जो है एंटर नहीं कर पाई। Instead she become a helicopter pilot. उसकी जगह वो जो है हेलीकॉप्टर की पायलट बन गई। One day she found out that if she studied and trained for it she could join the space mission. एक दिन उसे पता चला कि अगर वो पढ़ाई करती है और इसके लिए ट्रेनिंग पा जाती है तो वो स्पेस मिशन में शामिल हो सकती हैं। And that is what she did. और उसने वही किया। In nineteen, uh, in 2007, Sunita Williams set a new record for the longest space flight by a woman. और 2007 में सुनीता विलियम्स ने एक सबसे लंबा स्पेस में रहने वाली, स्पेस फ्लाइट में रहने वाली, अ, महिला के नाम से अपना नया रिकॉर्ड बनाया। Sunita often gives her own example to tell children, if you want something but you, uh, you get something else, do not give up, do your best and things will work out. Sunita जो है अपना एग्जाम्पल बहुत सारे बच्चों को देती है कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं, कुछ हासिल करना चाहते हैं और आपको कुछ और मिल जाता है तो हार मत मानिए, अपना बेस्ट करते रहिए, वो चीज़ आपको ज़रूर मिल जाएगी। When Sunita was asked by a child what would she like to do in future, she answered, I want to become a school teacher.
जब सुनीता से पूछा गया, बच्चों ने पूछा कि आप क्या बनना चाहते थे फ्यूचर में, आप क्या बनना चाहोगे, तो वो आंसर करती है कि मैं एक स्कूल टीचर बनना चाहूँगी। So that she could make children understand how science and maths are closely linked to our lives, life, sorry. तो ताकि मैं बच्चों को बता सकूं, उन्हें समझा सकूं कि साइंस और मैथ्स जो हैं वो हमारी ज़िंदगी से कितने पास से जुड़े हुए हैं। What we have learned, हमने क्या सीखा। Why do children always slide down on slide and no slide up? If the slides were there in Sunita spacecraft, would children slide like this? Why? ये जो स्लाइड देखो आप, स्लाइड डाउन जो स्लाइड्स बनी हुई हैं, इसमें से जब बच्चे झूलते हैं तो वो नीचे की तरफ ही क्यों आते हैं? अगर यही स्लाइड जो हैं वो स्पेसक्राफ्ट में होती तो बच्चे किस डायरेक्शन में जाते हैं? Why do we see stars mostly at night? हम जो है मोस्टली स्टार्स को रात में ही क्यों देख पाते हैं? Looking at Earth from the space, Sunita said different countries cannot be seen as separate from here. These lines are on paper. They are made by us. What do you understand by this? Sunita ने स्पेस से अर्थ को देखते हुए कहा कि अलग-अलग जो देश होते हैं वो अलग-अलग दिखाई नहीं देते हैं। ये जो लाइन्स हैं ये पेपर पे बनी हुई हैं और हमारे द्वारा ही बनाई गई हैं। तो आप इस चीज़ से क्या समझते हैं? चलिए ये हो गया चैप्टर आपका यहीं पर फिनिश। आपको ये video कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी video अच्छी लगी है तो मेरी video को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे हमारी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.